दोस्तों, आप ये जो केस देख रहे हैं, बाईस साल की फीमेल है, एक महीने से उनको आंखों के अंदर इस तरह की स्वेलिंग आई हुई है और मैंने इनसे पूछा, पूरा केस डिस्कशन मैं आपसे कर रहा हूँ, तो आप पूरी वीडियो को। हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग इस वीडियो के अंदर आपने जो देखे हैं उस केस के ताल्लुक से डिस्कस करने वाले हैं, जो आम आवाम के लिए भी और मेडिकल स्टूडेंट्स, प्रैक्टिशनर्स, डॉक्टर्स के लिए भी इम्पोर्टेंट है। तो दोस्तों, ये जो केस है, इस केस को मैंने डिस्कस किया है डॉक्टर कृष्णा मैम से और डॉक्टर सोनोने सर से, जो दोनों भी ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट है। डॉक्टर सोनोने सर जो कि एम एस है ऑप्थेल्मो के अंदर, इसलिए बहुत ही ऑथेंटिक ये बातें मैं आपके सामने पूरी जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूँ। तो दोस्तों, ये जो केस है, ये मैं इससे पहले आपको केस हिस्ट्री बताता हूँ कि ये जो फीमेल है, ये बाईस साल इनकी एज है, इनको एक महीने से ये प्रॉब्लम है। आँख के अंदर आईलिड्स में इनको आप देख देख रहे हैं कि इंटरनल हर्डिलम उस मकाम पर जो है तो उनको ये प्रॉब्लम है। और ये जो स्वेलिंग आप देख रहे हैं, जिस तरह की सूजन आपको देख आप देख रहे हैं, ग्रेनुलोमेटस जिसको कहते हैं, तो ये जो स्वेलिंग है ये पेनलेस है, इसमें किसी तरह का कोई दर्द नहीं है। ख़ास याद रखें इस बात को। पेशेंट से जब मैंने पूछा कि इसमें इसकी वजह से आपको क्या तकलीफ़ें हैं, तो उन्होंने सबसे पहले कहा कि इसकी वजह से कोई दर्द नहीं है, बुखार वगैरह, फीवर वगैरह की कोई हिस्ट्री नहीं है, इरिटेशंस वगैरह माइल्ड है, और इसके बाद आँखों से आंसू निकलना ये थोड़ा सा कभी-कभी होता है। तो ख़ास बात इसके अंदर ये सामने आई है कि पेशेंट को उस स्वेलिंग से किसी भी किस्म की कोई तकलीफ़ नहीं है, लेकिन वो स्वेलिंग जो है पहले छोटी थी, अब बड़ी बड़ी हो रही है। दोस्तों, अब इसके ताल्लुक से मैं आपको डिटेल बताने जा रहा हूँ। ये जो है Chalazion है, इस बीमारी को, इस प्रॉब्लम को Chalazion कहते हैं मेडिकल टर्म के अंदर, और इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं stye नाम की एक दूसरी बीमारी से। ये दोनों के अंदर थोड़ा बहुत सबसे इम्पोर्टेंट तो ये है कि ये Chalazion है, ये नॉन इन्फेक्टिव रहता है मैक्सिमम, और हो सकता है वायरस की वजह से वायरल हो सकता, और stye जो है ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो सकता है। और stye जो है उसके अंदर पेन होता है, उसकी जो स्वेलिंग उसके अंदर आई है, जो वो जो स्वेलिंग वाला हिस्सा होगा स्टाई का, उसके अंदर पेन होगा और Chalazion के अंदर पेन नहीं होगा। ये इसका डिफरेंशियल डायग्नोस के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि chalazion is not stye but it can form because of stye, यानी कि Chalazion जो है तो स्टाई नहीं है, लेकिन ये स्टाई की। तो दोस्तों इस तरह हमने सबसे पहले इसको डिफरेंशिएट डायग्नोस किए। जब भी जब मेरे पास ये पेशेंट आया था तो मैं भी थोड़ा कंफ्यूज था कि ये Chalazion है या स्टाई है। तो आ, मैंने डिफरेंशिएट करने से पहले जो है इस बात को जहन में रखा कि पेशेंट से ज़रूर पूछा जाए कि इसके अंदर पेन है या नहीं है। तो मैंने हिस्ट्री जब मालूम किया तो मुझे भी थोड़ा सा यानी कि इम्कान हुआ कि ये ज़रूर Chalazion ही है, क्योंकि इससे पहले भी मैंने इस तरह के केसेस देखा हो। तो क्या होता है, जितनी हम प्रैक्टिस करते हैं, जितने केसेस हम देखते हैं, जितनी प्रॉपर हिस्ट्री लेते हैं दोस्तों, तो हमको डायग्नोस बहुत आसान हो जाता है और हम करीब करीब डायग्नोस के पहुंच जाते हैं। तो मोस्टली हम जो है पेशेंट से ज़्यादा कोशिश करें कि उनसे हिस्ट्री मालूम करें। ये मेडिकल स्टूडेंट के लिए मेरी एडवाइस है। Chalazion की जो है तो डेफिनेशन क्या बन सकती है, तो डेफिनेशन क्या बन सकती है Chalazion की? तो chalazion is a inflammatory disorder of the eyelids. इसकी डेफिनेशन इस तरह एकदम आसान जुबान में इस तरह बन सकती है कि chronic inflammation of meibomian glands, यानी जो मेबोलियम ग्लैंड्स होती है उसके अंदर क्रोनिक इन्फ्लामेशन जो होता है उसको Chalazion कहते हैं in short. ये इसकी एक डेफिनेशन होती है। Eyelids has teeny glands that produce an oily substance to help keep your eye mostly when one of those glands are blocked. तो क्या होता है दोस्तों, इसके अंदर जो ग्लैंड्स होती हैं वहाँ पर जो सिक्रेशन होना चाहिए था वो सिक्रेशन ब्लॉक हो जाता है। ब्लॉक हो जाने की वजह से इरिटेशंस वगैरह हो सकते हैं, ब्लड विजन हो सकता है, आंखों में धुंधलापना आना, तो इस तरह की जो है तो प्रॉब्लम या साइन एंड सिम्टम्स हो सकते हैं। Chalazion जो है ये डेवलप डेवलप हो सकता है कुछ फैक्टर की वजह से। सबसे कॉमन इसके अंदर जो है ये रिस्क फैक्टर भी अगर देख लिया जाए तो ये मोस्टली छोटे बच्चों में ज़्यादा होता है, क्योंकि उनका जो न्यूट्रिशन है वो उसका कॉज बनता है। तो रिस्क फैक्टर के अंदर और साइन एंड सिम्टम्स को अगर देखा जाए तो ये मोस्टली बच्चों में होता है। और डायबिटिक मेलाइटस जिसको मोस्टली डायबिटिक फर्स्ट वाले यानी कि जो इंसुलिन डिपेंडेंट है, जो यंग लोग हैं, उनमें कॉमनली ये हो सकता है।
इसके अलावा इसका जो कॉज है, इसका एक अहम कॉज क्रोनिक ब्लेफराइटिस भी हो सकता है। कि साथ ही दोस्तों इसका जो कॉज है वो रोजेस का ये स्किन कंडीशन होती है वो भी हो सकती है, इसके वजह बन सकती है Chalazion की। दोस्तों इसके अलावा इसकी वजह के अंदर कॉज के अंदर सेबोरिक डर्मेटाइटिस भी हो सकती है। साथ ही इसके कॉज के अंदर आँखों की ही दूसरी जो बीमारियां हैं, जो प्रॉब्लम है, जैसे कि कंजक्टिवाइटिस, तो क्रोनिक कंजक्टिवाइटिस भी इसका कॉज बन सकती है। बहुत ही क्लियरली सामने आते हैं। इसके अंदर ब्लड विज़न होता है और वाटरी आइज इसके अंदर मिल सकती है और इसके अंदर जो तो माइल्ड आई इरिटेशंस मिलता है। तो इस तरह के साइन एंड सिम्टम इसके मिल सकते हैं। साइंस के अंदर अगर साइन के अंदर अगर देखा जाए Chalazion के, तो इसका जो स्वेलिंग वाला हिस्सा है वो पेन लेस होगा, उसके अंदर पेन नहीं होगा, वो स्लो स्लो बढ़ेगा। स्टार्ट के अंदर जो है तो ये आ, थोड़ा बहुत पेन इसके अंदर हो सकता है, लेकिन बाद में जिस तरह ये स्वेलिंग बढ़ते जाती है तो ये पेन लेस होता है, इसका पेन डाउन होते जाता है। अहम दोस्तों इसके ट्रीटमेंट के अंदर जो है तो एक्यूट और क्रोनिक दो कंडीशन है, यानी कि शुरुआत के अंदर जब स्मॉल Chalazion होता है, छोटी स्वेलिंग होती है, तो उसको देखकर जनरल प्रैक्टिशनर या फिर ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट डॉक्टर जो है तो कोशिश करते हैं तो कंजर्वेटिव ट्रीटमेंट या दवाइयों से या फिर आई ड्रॉप्स वगैरह से जो है तो ये अच्छा हो जाए। इसके अंदर कॉमनली जो है एंटीबायोटिक वगैरह या और सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट दी जाती है और हॉट फॉर्मेशन इसमें किया जाता है। और इसके अलावा जो है तो स्टेरॉइड्स के ऑइंटमेंट आते हैं, वो आँखों में डालने के लिए डॉक्टर देते हैं, कवर नहीं होता है तो ऐसे वक्तों के अंदर इसको ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट डॉक्टर की ज़रूरत पड़ती है और ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट डॉक्टर इसको जो है cut it open and drain it, यानी incision and through curettage under local anaesthesia. तो ये जो है तो छोटा सा एक प्रोसीजर होता है, भूल देकर उस एरिया को जो है तो डॉक्टर कट कर देते हैं। मेरी जब मुझे डॉक्टर से बात हुई तो उन्होंने बताया कॉस्टली के यानी कि इसका जो प्राइस है ये कितना खर्चा आ सकता है। मैंने इसलिए बात कर लिया ताकि आप लोगों तक इसका नॉलेज आ जाए। तो उन्होंने बताया कि एटलीस्ट दो हज़ार रुपये तक इसका खर्च आ सकता है, लेकिन इसकी सिचुएशन देखकर और इसमें कम भी हो सकते हैं। तो दो हज़ार रुपये एटलीस्ट आप पकड़ के चलिए, इसका जो है तो खर्च यानी कि निकाल लेने का खर्च हो सकता है। जब ये कंडीशन क्रोनिक हो जाती है, पुरानी हो जाती है, तो उसको निकालना ही पड़ता है। तो ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट डॉक्टर इसको यानी आंखों के डॉक्टर इसके लिए बेहतर ऑप्शन है, वही इसको अच्छे से कर सकते हैं। तो हमारा भी काम है कि हम उनसे ही जो है तो सजेशन ले, उनके पास जाएं। और दोस्तों इंपॉर्टेंट चीज़ इसकी, ये जो आईलिड्स के अंदर जो प्रॉब्लम आई है, ये जो Chalazion है, ये जो ये जो प्रॉब्लम है, ये फॉर्म हो सकती है मैलिग्नेंसी के अंदर, लेकिन एल्डर जो लोग होते हैं, जो ज़ईफ़ लोग होते हैं, उनमें ही चांस है कि ये जो है तो यानी कि कैंसर में बहुत ही बेहतरीन तरीका था कि लाइव मेरे पेशेंट, मेरी ओपीडी में पेशेंट आया, मैंने उसको डायग्नोज करने की कोशिश किया और एक्सपर्ट की सजेशन लिया। नॉलेज बांटने से बढ़ता है, सीखना चाहिए ज़िंदगी भर। मैंने जब सजेशन लिया तो मेरे भी इल्म में इजाफ़ा हो गया, मैंने भी बहुत सारी चीज़ें उन लोगों से, क्योंकि मैंने दो चार ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट से बात किया इस ताल्लुक से, एक केस के ताल्लुक से। तो दोस्तों, मैं जो मेडिकल स्टूडेंट खास उनसे कह रहा हूँ कि आप मेरे साथ जुड़े रहें, मैं इस तरह के केसेस आपसे जो तो डिस्कशन करूँगा इस ऐसे केसेस पर, तो बहुत ही हेल्पफुल रहूँगा, क्योंकि आप लोगों को ज़रूरत है दोस्तों इस तरह के केसेस देखने की। जितने केसेस आप देखेंगे उतनी ही प्रैक्टिस के अंदर जो है तो इम्प्रूवमेंट होगा। और कोई भी इंसान परफेक्ट नहीं होता है, वक्त के साथ इंसान जो है तो बातें भूलते रहता है। तो रोज़मर्रा अगर हम ऐसी चीज़ों से, ऐसी एक्टिविटीज़ से जुड़े रहेंगे तो हमारे नॉलेज के अंदर इजाफा होते रहेगा। मेरे चैनल को आप देख रहे हैं और अगर सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो।